हलो दोस्तो मैं हुरेज़त गोईल और आज इस वीडियो में आपको मोटरोला के फोन्स के पारें बताने जा रहा हूं दोस्तो मोटरोला ने अपने मोटो जी फाइव और जी फाइव प्लस को लॉंच कर दिया है दोस्तो MWC में जो के कल उनका लॉंच इवेंट हुआ था दोस्तो और दोनों ही फोन्स को अन्वेल कर दिया गया है दोस्तो तो इस वीडियो में आपसे इन ही दोनों फोन्स के पारें बात करने जा रहा हूं दोस्तो तो अगर आप इन दोनों phones के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में ज़रूर पढ़ने रहेगा दोस्तो तो दोस्तो Moto G5 और G5 Plus को लोंच कर दिया गये है और अगर मैंन की pricing की बात करूं दोस्तो तो इन दोनों की pricing दोस्तो Moto G4 और G4 Plus दोनों से कम रखी जाएगी और जो phones हैं दोस्तो पिछले G4 और G4 Plus से थोड़े compact बनाए गए हैं इस बार अगर मैं camera की बात करूं तो camera भी improve किया गया है दोनों में आपको Android 7 नहीं देखने के लिए मिलेगा तो चलिए दोस्तो इन दोनों phones की specifications हम compare कर लते हैं और मैं आपको बता देता हूं दोनों phones में आपको क्या क्या देखने के लिए मिलेगा तो सबसे पहले गर मैं बात करूं दोस्तो Moto G5 की तो इसमें आपको 5 इंच की full HD screen देखने के लिए मिलेगी अगर मैं बात करूं G5 Plus की दोस्तो उसमें आपको 5.2 इंच की full HD screen देखने के लिए मिलेगी Moto G5 में दोस्तो आपको 2800 mh की removable battery देखने के लिए मिलेगी अगर मैं G5 Plus की बात करूं दोस्तो उसमें आपको 3000 mh की non removable battery देखने के लिए मिलेगी अगर मैं design की बात करूँ दोस्तो तो लगभग same आपको देखने के लिए मिलता है लेकिन फिर भी आपको G5 में removable battery दी गई है और G5 Plus में आपको non removable battery दी गई है दोस्तो दोनों ही phones में आपको turbo charge की sport मिल जाएगी जैसा के motorosa के phones में आपको हमेशा देखने के लिए मिल जाता है दोस्तो अगर मैं बात करूँ इन phone के processor की दोस्तो तो moto G5 में आपको snapdragon 430 देखने के लिए मिलेगा हाला कि G5 Plus में आपको थोड़ा बहतर processor देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तो आपको उसमें snapdragon 625 देखने के लिए मिलेगा जो के काफी अच्छा processor में बहुत सकता हूँ 430 के comparison में आपको देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तो दोनों ही phones में आपको screen के नीचे fingerprint sensor भी देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तो और Corning Gorilla Glass 3 दोनों ही phones पर use किया गया है अब अगर जो मैं main difference की इन दोनों की बात करूँ दोस्तो वो आता है camera में अगर मैं Moto G5 की बात करूँ दोस्तो तो पीछे की तरफ आपको 13MP का PDAF autofocus के साथ आपको camera दिया गया है लेकिन Moto G5 Plus में आपको काफी बहतर camera दिया गया है दोस्तो G5 में अगर मैं aperture की बात करूँ तो आपको f2.0 देखने के लिए मिलता है अगर Moto G5 Plus की मैं बात करूँ दोस्तो तो उसमें आपको 12MP का F1.7 aperture का camera देखने के लिए मिलेगा दोस्तो जोके low light में photos देने के लिए काफी बहतर होगा दोस्तो और इसी के साथ आपको इसमें जो pixel size देखने के लिए मिलेगा दोस्तो वो है 1.4 microns का तो यह camera अगर मैं बात करूँ दोस्तो बहुत ही बहतर होने वाला है और काफी मेरे हिसाब से इस segment में जो आपको phones देखने के लिए मिलते हैं किसी भी phone में आपको ऐसा camera देखने के लिए नहीं मिल पाएगा दोस्तो तो camera अगर मैं बात करूँ तो इस phone में आपको काफी अच्छा देखने के लिए मिलेगा ऐसा camera दोस्तो आपको Samsung के high end phones में देखने के लिए मिलता है अगर मैं बात करूँ Samsung के S7 और S7 Edge की दोस्तो उन phones में आपको ऐसा camera देखने के लिए मिलता है तो एक काफी अच्छा कैमरा देखने के लिए आपको मिलेगा दोस्तो दोनों में से किसी भी फोन में आपको NFC की स्पोर्ट नहीं मिलती दोस्तो अगर मैं स्टोरेज की बात करूं दोस्तो तो Moto G5 आपको 2GB RAM और 16 प्लस 32GB दो वैरिंट्स आपको देखने के लिए मिल जाएगे दोस्तो अगर मोटो G5 प्लस की बात करूं दोस्तो तो उसमें भी आपको 2 वैरिंट्स देखने के लिए मिलेंगे दोस्तो पहले वैरिंट्स में आपको 2GB प्लस 32GB इंटरनल स्टोरेज देखने के लिए मिल जाएगी और दूसरे वैरिंट्स में आपको 4GB प्लस 64GB इंटरनल स्टोरेज देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तो तो एक काफी इंट्रस्टिंग न्यूज निकल के सामने आई है दोस्तों मेरे इसाब से Moto G5 Plus एक काफी बहतर फोन रहने वाला है इसकी pricing अभी confirm नहीं हुई है दोस्तों अगर यह लगफख 10 से 15 के बीच में या मैं बोदूँगा 12 से 15 के बीच में जोंच होता है दोस्तों Moto G5 Plus तो एक काफी interesting option रहने वाली है दोस्तों क्यूंकि इसमें आपको latest Android देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों इसमें आपको काफी अच्छा Android का look and feel देखने के लिए मिलता है अगर मैं बात करूं कैमरा की तो इसमें आपको काफी बहतर camera देखने के लिए मिलेगा बैटरी भी इसमें आपको अच्छी मिलती है और उसमें उसके साथ ही आपको turbo charge का sport मिलता है तो एक काफी बहतर phone देखने के लिए आपको मिलने वाला है दोस्तों और G5 भी एक काफी अच्छा phone में आपको देखने के लिए मिलेगा जिसके price लगभग 10,000 के करीब रखी जाएगी दोस्त तो देखते हैं दोस्तों इन phones की pricing क्या होती है और आगे निकल के इनके पार में क्या news निकल के सामने आती है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दें अगर आपके इस वीडियो के पार में कुछ सवाल या सुझाव हैं तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएगा दोस्तों और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तों तांकि आपको हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिलती रहे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावा दोस्तों